नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है mponline CSC business training के इस चैनल पे। और आज एक और वीडियो के साथ आप सभी के सामने आप सभी के सवालों के जवाब देने के लिए आ गया हूँ। तो आज का सबसे पहला सवाल है शिव कुमार जी का। राजेंद्र सिंह ने हेलो बस किया है, सर कोई भी सवाल हो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपके सभी सवालों के जवाब हम ये रात को नौ बजे जो वीडियो आता है यहाँ पर हम आप सभी के सवालों के जवाब देने ही आते हैं। तो जो भी आपके सवाल रहते हैं आप कमेंट ज़रूर करें और आज आपके जो भी सवाल हैं इस वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, ताकि कल के वीडियो में मैं आपके इन सभी सवालों के जवाब देने का प्रयास करूंगा। शिव कुमार जी का सवाल है कि सर मैं टेंथ पास हूं और मैं कंप्यूटर का बेसिक कोर्स किया हूं, एमपी ऑनलाइन खोलना चाहता हूं। हमारे विलेज एरिया में ऑलरेडी एक एमपी ऑनलाइन खुली है, तो हमारे यहाँ फॉर्म भरने वाले काम नहीं आते, ज़्यादा छोटे छोटे काम ही आते हैं। क्या एमपी ऑनलाइन चलेगी या नहीं? आ, शिव कुमार जी, पहली चीज़ तो ये कि आप टेंथ पास हो, कंप्यूटर का नॉलेज है, आप बिल्कुल एमपी ऑनलाइन खोल सकते हैं। फिलहाल एमपी ऑनलाइन की रजिस्ट्रेशन बंद चल रहा है, लेकिन इन फ्यूचर जब भी स्टार्ट होंगे तब आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और बिल्कुल आप इसका काम कर सकते हैं, क्योंकि आप टेंथ, क्योंकि मिनिमम एजुकेशन उसमें टेंथ ही मांगी जाती है, तो उसके आधार पर अगर आप खोलना चाहें तो आप बिल्कुल काम कर सकते हैं। अब रही बात कि ऑलरेडी आपके यहाँ पर एक एमपी ऑनलाइन है, तो आप, आप डिपेंड करता है कि आपके यहाँ का एरिया कितना बड़ा है, कितने लोग हैं, किस प्रकार के लोग हैं, मतलब एजुकेटेड हैं या अनएजुकेटेड हैं, छोटे बच्चे हैं या स्कूल कॉलेज वाले बच्चे हैं। तो डिपेंड करता है आपके एरिया पर कि किस प्रकार का एरिया है, जहाँ पर कस्टमर आपके पास उस प्रकार के अवेलेबल हैं या नहीं। किसान हैं, क्योंकि किसानों से संबंधित भी बहुत सारी योजनाएं आती है, तो आप वो सारे काम भी कर सकते हैं, है ना। अगर आपके आसपास, अगर जैसे आपके गांव में तो एमपी ऑनलाइन ऑलरेडी है जैसे आपका, आपका कहना है, तो उसके अलावा अगर आपके गांव के आसपास कहीं ऐसा कोई क्षेत्र है जहां पर आबादी अच्छी खासी हो, या कोई स्कूल है, या तो कोई कॉलेज है, या तो कोई पंचायत है, ग्राम पंचायत है, जनपद पंचायत है, उसके आसपास कहीं अगर आप शॉप ओपन करते हैं तो वहाँ पर चांसेस है कि आपकी शॉप में अच्छे खासे कस्टमर आएंगे, क्योंकि लोकेशन बहुत मायने रखती है शॉप के लिए। अगर आपकी लोकेशन अच्छी है तो आपके पास कस्टमर भी आएंगे और आपके बिजनेस की ग्रोथ भी होगी। लेकिन अगर आप किसी सुनसान एरिया पे या सेकेंड फ्लोर पे, थर्ड फ्लोर पे दुकान ओपन करते हैं जहां पर कस्टमर का पहुंचना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो ऐसी जगह पर आप शॉप जो है कस्टमर नहीं आएंगे और आप अपनी बिजनेस की ग्रोथ नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज़ होती है शॉप की लोकेशन का सिलेक्शन करना। आपको आपके एरिया के किस प्रकार का मार्केट है वो मार्केट को समझना है और कौन सी ऐसी जगह है जहां पर आपके बिजनेस की अच्छी ग्रोथ हो सकती है, उस जगह को चुनिए और वहां पर आप बिल्कुल इन फ्यूचर एमपी ऑनलाइन का काम कर सकते हो, साथ ही साथ सीएससी का भी काम कर सकते हैं। और अगर आप एमपी ऑनलाइन और सीएससी से संबंधित ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, जिसमें हमने ये बताया हुआ है कि एमपी ऑनलाइन में कैसे फॉर्म भरे जाते हैं या कैसे बिजनेस की ग्रोथ की जाती है, सीएससी से संबंधित काम कैसे किए जाते हैं, ये सारी जानकारी हमने वहां पर दी है। लगभग साढ़े पाँच सौ वीडियोज़ अभी वहां पर ट्रेनिंग के अवेलेबल हैं। अगर आप कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो हमारा ऐप है Computer Gyan Kendra, उसको ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा। ऐप में आपको कोर्स मिल जाएगा, वो आप ज्वाइन कर लें, वहाँ पर आपको कंप्लीट ट्रेनिंग मिल जाएगी एमपी ऑनलाइन और सीएससी से संबंधित और बिज़नेस ग्रोथ से संबंधित, मुख्य रूप से बिज़नेस ग्रोथ से संबंधित कि कैसे आप अपनी बिज़नेस की ग्रोथ कर सकते हैं। अगला सवाल है रंजीत यादव जी का। इनका कहना है वोटर में करेक्शन करने के बाद हार्ड कॉपी भेजनी पड़ती है क्या? नहीं जी, आ, वोटर कार्ड में जो एक करेक्शन वाला ऑप्शन आता है उसके माध्यम से आप अगर ऑनलाइन आप करेक्शन कर रहे हैं तो वो ओटीपी के माध्यम से हो जाता है, वहां पर मोबाइल ओटीपी के माध्यम से होता है, तो आपको किसी भी प्रकार का फिजिकल डॉक्यूमेंट आपको भेजने की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है रंजीत यादव जी। आकाश अश्वरी जी का पूछ, पूछ रहे हैं, भैया आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक करने वाली आईडी नहीं सर, आकाश भाई मोबाइल आधार वाली आईडी अपने पास नहीं है। इन फ्यूचर अगर कोई एनएसडीएल यूटीआई के माध्यम से ये आईडी प्रोवाइड की जाती है तो उसकी जानकारी हम आपको ऑनलाइन इसी चैनल के माध्यम से जरूर देंगे। चैनल पे बने रहिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शुभम गुप्ता जी, आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट कैसे ले? शुभम भाई, आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट लेने के लिए वेबसाइट है एनआई, मैं आपको लिंक दे देता हूं यहां पर कमेंट में आपको N S E I T exam आप सर्च करेंगे यहां पर तो सबसे पहली लिंक आपको मिल जाएगी N S E I T U I D A I exam, Aadhaar operator exam जिसको अपन बोलते हैं। तो ये आधार ऑपरेटर एग्जाम है, इसको आपको यहाँ पर फॉर्म भरना होगा और इसका एग्जाम देना होगा, है ना। एग्जाम देने के बाद आपको इसका सर्टिफिकेट मिल जाएगा, जो कि आपका आधार सुपरवाइजर या आधार ऑपरेटर जिसको आप बोलते हैं, इनका अगर आप सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ से रजिस्ट्रेशन करके इसका एग्जाम देना होगा। इससे संबंधित जानकारी एक अलग वीडियो में हमने ऑलरेडी दे के रखी हुई है अपने चैनल पे। चैनल पे एक बार विजिट कीजिएगा, वहां पर आधार से संबंधित वीडियोस आपको मिल जाएंगे, जिसके अंतर्गत आपको ये कैसे रजिस्ट्रेशन करना उसकी भी पूरी जानकारी है। ठीक है, तो एक बार उसको जरूर देखिएगा। एसवी ऑनलाइन सर्विस, आपको मैंने ऐप पर स्क्रीनशॉट सेंड कर दी जी। एसवी ऑनलाइन सर्विस सर आपकी सारी डिटेल हमको मिल गई है, बिल्कुल आप परेशान ना हो, आपको जो है आईडी जो आपने जिसके लिए आवेदन किया है वो आपको बिल्कुल मिल जाएगी। आ, आप एमपी का सवाल है कि सर बिना सीएससी से आयुष्मान कैसे बनाए? बिना सीएससी से आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए आपका बीआईएस पोर्टल होता है, ठीक है। कौन सा पोर्टल? बीआईएस पोर्टल होता है, जिसके माध्यम से आप आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं विदाउट सीएससी। और अगर उसकी आईडी आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और इसके लिए एक वीडियो कल लाइव सेशन जो हुआ तो लाइव सेशन को एक बार देख लीजिएगा, आपको कंप्लीट डिटेल उसके बारे में मिल जाएगी। और लाइव सेशन का वीडियो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा, जस्ट कल का ही लाइव सेशन था, तो एक बार उसको देखिएगा, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आयुष्मान कार्ड के बारे में, पैन कार्ड के बारे में, एनएसडीएल यूटीआई दोनों से आप, आ, आपको पैन कार्ड की आईडी मिल रही है और साथ ही साथ बीआईएस पोर्टल के माध्यम से आपको आयुष्मान की आईडी मिलेगी। उसके लिए सीएससी होना कंपलसरी नहीं है, ठीक है। आ, अगला सवाल है ब्रजगोपाल जी का, सर आयुष्मान कार्ड सीएससी से बनाते हैं तो फिंगर बार बार क्यों लगाना पड़ता है? ऐसा कोई तरीका है जो फिंगर ना लगाना पड़े? नहीं, बिना फिंगर के नहीं, फर्स्ट टाइम लगाते हैं, पर आयुष्मान का जब आपका होता है तो फर्स्ट टाइम जब आप लगाते हैं ना तो फर्स्ट टाइम आपको आपको स्टार्ट करते समय बस फिंगर लगता है, उसके बाद तो जब आप आयुष्मान बनाएंगे तब कस्टमर का फिंगर आपको लगाना पड़ेगा, तो बार बार नहीं लगता। हो सकता है आपके सिस्टम में कोई समस्या आ रही है इस कारण से। सोनू भाई ने रिप्लाई भी दिया था, जिसका आधार मोबाइल रजिस्टर नहीं होता उनका फिंगर लगता है, वरना जिनका रजिस्टर्ड है उनका ओटीपी से भी काम हो जाता है। बिल्कुल सही। लेकिन यहाँ पर I think Braj Gopal ji का सवाल ये था कि जब आईडी को लॉगिन करते हैं तब उनको बार बार थंब लगाना पड़ रहा होगा, तो वो आपके सर्वर की प्रॉब्लम हो सकती है। बाकी जब आप आईडी लॉगिन करते हैं तो फर्स्ट टाइम बस एक बार लगता है, उसके बाद आप जितने चाहें कार्ड बना सकते हैं। ठीक है। Swar Sangram, thank you sir, welcome ji. D K Pariyar ji, thank you sir, welcome ji. UCL website नहीं खुल रहा है सम, हाँ यूसीएल वेबसाइट में अभी एरर चल रही है, अपडेशन चल रहा है, यूसीएल से संबंधित अभी काम नहीं हो रहे हैं। जब भी होंगे आपको जानकारी दे दी जाएगी कि यूसीएल रजिस्ट्रेशन फिर से स्टार्ट हो गए हैं। अभी यूसीएल रजिस्ट्रेशन बंद चल रहे हैं। ठीक है। राष्ट्रहित आपका, आपने कमेंट किया, महत्वपूर्ण जानकारी दिया, वीडियो शेयर करें, बढ़िया भाई, धन्यवाद। आ, बिल्कुल, इसमें विमल जी का सवाल था कि सर यूपी में आयुष्मान आईडी मिलेगी? बिल्कुल मिल जाएगी। देखो पूरे ऑल ओवर इंडिया चले गए ये, ये जो बीआईएस पोर्टल है ये पूरे इंडिया में चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको आयुष्मान आईडी यूपी में भी मिल जाएगी, मध्य प्रदेश में भी मिल जाएगी, बिहार में भी मिल जाएगी, बहुत सारे और लोकेशन है जहाँ पर ये अवेलेबल है। तो यदि आप लेना चाहते हैं तो इसी वीडियो के जो लाइव सेशन का वीडियो दिया ना आपका, इसी लाइव सेशन के वीडियो के नीचे आप देखो जानकारी वाला एक ऑप्शन है, डिटेल वाला, वहाँ से आप डिटेल सेंड कर सकते हो और साथ ही साथ उसी के नीचे ज्वाइन करने की भी लिंक दी है, वहाँ से आप ज्वाइन भी कर सकते हो। तीन डॉक्यूमेंट आपको रखने हैं अपने पास। एक तो आपका जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है पुलिस वेरिफिकेशन वाला, वो आपको लगेगा, जो छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये तीन चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। बाकी ईमेल आईडी और नाम वगैरह तो सब उसमें आपको ऑलरेडी डालना है। अनिल वर्मा जी का कहना है सर आईडी चाहिए, आईडी चाहिए, बिल्कुल मिल जाएगी। आ, आपको जो भी आईडी चाहिए एक बार आप हमें, आप अगर पर्सनल बात करना चाहते हैं तो आप आ जाएं कहाँ पर, चैट में हमारे ऐप है Computer Gyan Kendra, वहाँ पर आ जाएं, वहाँ पर चैट ऑप्शन आपको मिल जाएगा, वहाँ पर आपके आके आप हमको जानकारी दे सकते हैं कि आपको कौन सी आईडी चाहिए। csc id चाहिए तो आप डायरेक्टली लॉगिन करें और कैसे उसका एग्जाम देना है, टीसी आपका जो रजिस्ट्रेशन होता है वो, और पूरी प्रोसेस मैं आपको बता दूंगा। बाकी यहाँ पर एसटीडी न्यूज़ भाई, csc id आपको बेचना है, मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, लेकिन मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि आप यहाँ वीडियोस के कमेंट में आकर सबको csc id मत बेचो, क्योंकि csc id अगर मेरी जबलपुर की आईडी है तो मैं भोपाल में वो आईडी नहीं चला पाऊंगा, ठीक है। तो आपकी आईडी जहाँ की है, आप अपने आसपास के एरिया के लोगों से बात करो और वहाँ पर किसी को आईडी लेना हो तो वहाँ पर दो। आप यहाँ कमेंट में आकर मत बोलो कि आईडी बेचना है, इससे कोई आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप आईडी किसी को बेच भी दोगे तो भी वो आदमी परेशान रहेगा, क्योंकि कल को सीएससी जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर है या कोई अदर सीएससी वाले जो वहाँ चला रहे हैं, किसी ने शिकायत ले ली तो ये आईडी जिसको भी आप दोगे वो आईडी आपकी बंद कर दी जाएगी, ठीक है, और प्रॉब्लम आपको होगी इससे रिलेटेड। तो अगर आप आईडी देना चाहते हो तो अपने एरिया के आसपास किसी को दे दो, उसी जगह पर जहां पर आप काम कर रहे हो वहीं पर किसी और को चलाने के लिए दे दो आप आईडी। लेकिन आप आईडी यहां पर कमेंट में आकर किसी को भी मत बेचो, क्योंकि यहाँ पर जो लोग आ रहे हैं वो ऑल ओवर इंडिया से हैं, तो आपकी आईडी एक जगह की है, वो कहीं और पर यूज नहीं हो सकती, ठीक है। चलिए, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। बाकी और जानकारी के लिए हम कल फिर एक वीडियो लेकर आएंगे। तो रोज रात को नौ बजे आपके कमेंट्स के रिप्लाई लेकर हम आते हैं। आपके कोई भी सवाल है आप हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को एक लाइक they दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।